Hello, welcome back to my YouTube channel. तो आज हम बनाने वाले हैं Redmi A3। तो दरअसल ये फ़ोन में प्रॉब्लम ये है, ये फ़ोन ऑन नहीं हो पा रहा है। कस्टमर का कहना था कि चलते चलते ऑटोमेटिक बंद हो चुका है ये फ़ोन। तो हमने चेक किया चार्जिंग पे, तो चार्जिंग पे ले रहा था ये फ़ोन 01। तो हमने फटाफट इसकी शील्ड निकाल दी है। पूरा शील्ड इसलिए निकाल रहे हैं हम पूरी कि हमें इसका IC जब उतारे तो हमारी जो शील्ड है वो बीच में ना आए। तो अभी हम फटाफट प्रोसेसर की कटिंग कर देते हैं और इस बार हम UFS chip भी उतारने वाले हैं इसकी। तो पहले हम UFS chip cutting कर देते हैं और हिट मारते हैं और उसके बाद हम UFS chip उतार देते हैं हमारी। तो देख लीजिए बबल आ रहे हैं नीचे से, तो ये बस चिप उतर चुकी है हमारी। अब हम UFS chip भी उतार देंगे। तो अभी हम इसमें दोनों IC बना के लगा रहे हैं। तो ये देख लीजिए कुछ कंपोनेंट जो है हमारे वो निकल चुके थे साइड में, तो अभी जगह पे आ चुके हैं। तो हम ये फटाफट जगह पूरी क्लीन कर लेते हैं, नीट एंड क्लीन। तो देख लीजिए हमारी जगह पूरी क्लीन हो चुकी है। कहीं कहीं कार्बन है, वो कार्बन भी हम टूल की मदद से साफ़ कर दे रहे हैं। तो ये हो चुका है हमारा कार्बन साफ़। अब बारी आ जाती है हमारा प्रोसेसर क्लीन करने की। तो प्रोसेसर को हम कहिए से ही इसका पूरा ग्लू साफ़ कर दे रहे हैं। तो देख लीजिए ये पूरा ग्लू जो है कहिए से साफ़ हो चुका है, लेकिन जो हमारी UFS chip है उसका कहिए से साफ़ नहीं हो पा रहा है। तो हमने टूल की मदद से इसका ग्लू साफ़ किया है। तो देख लीजिए हम ये पूरा क्लीन नीट एंड क्लीन कर देते हैं। अब आ जाती है बारी प्रोसेसर रिवॉल्व करने की। तो प्रोसेसर को अच्छे तरीके से हम पूरा पिपड़ी लगा देंगे और रिवॉल्व कर देंगे। अगर IC आपकी एक बार में ना बनी तो आप 2 से 3 बार कटिंग करके बना लीजिएगा। जैसा आप देख पा रहे होंगे हमने इसको 2 से 3 बार बनाया है, जब जाके बॉल इक्वल बनते हैं। तो देख लीजिए कुछ इस तरीके के पॉइंट है। अभी हमने इसको पेस्ट लगा के हिट मार दिया, प्रोसेसर को हम लगा रहे हैं। तो देख लीजिए बस अभी थोड़ी देर में पेस्ट आ चुका है हमारा बाहर। तो ये इसका मतलब ये है प्रोसेसर हमारा बैठ चुका है। तो अभी हम UFS chip फटाफट रिवॉल्व करते हैं। तो ये भी हमने 1 से 2 बार करी है, तो इसके बॉल भी प्रॉपर इक्वल एक जैसे बनने चाहिए। तो देख लीजिए बस ये UFS chip भी हमारी बैठने वाली है और ये UFS chip बैठ चुकी है, जगह ले ली है उसने अपनी। तो अभी बारी आ जाती है फ़ोन टेस्ट करने की। अगर आपको कोई फ़ोन रिपेयर के लिए डालना है तो आप ये जो नीचे दिया हुआ नंबर है इस पर कांटेक्ट ज़रूर कीजिए। अगर नहीं कांटेक्ट कर सकते तो व्हाट्सएप पे मैसेज ज़रूर कीजिए। तो देख लीजिए बस अब आ रही है हमारी बारी। देख लीजिए अभी हमारा फ़ोन चालू हो चुका है, जैसा आप देख पा रहे हो। तो ये ऑन नहीं हो पा रहा था। अगर आप चैनल पर नए आए तो चैनल सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए और साथ ही साथ बेल आइकॉन ज़रूर दबाइए। तो चलिए अब मिलेंगे हम आपसे नेक्स्ट वीडियो में। Okay, bye bye.